यह कहानी Guru Ramdas ji के समय की है, जिसमें रजनी नाम की एक लड़की के धैर्य और विश्वास को दर्शाया गया है। तो चलिए चलते हैं कहानी की तरफ।
मुझे अब मेरे घर का वारिस चाहिए। मेरी संपत्ति का वारिस मेरा बेटा होगा।
लेकिन अब इसमें हम क्या कर सकते हैं? जो भगवान की मर्जी होगी वही होगा।
नहीं, ऐसा नहीं होगा। मैंने तुमसे दूसरी शादी बेटे के लिए की है। मेरी पहली शादी से मेरी छह बेटियां हैं। अब मुझे बेटा ही चाहिए।
अब धूनीचंद हर मंदिर गुरुद्वारे में बेटे होने की मन्नत मांगता है।
हे भगवान, मुझे अब बेटा ही देना, मेरे घर का वारिस।
समय बीतता गया और धूनीचंद की दूसरी शादी से भी एक बेटी होती है। उसका भगवान के प्रति विश्वास टूट जाता है। अब उसकी हिरासत में अगर कोई भगवान का नाम लेता है तो वह उसे मार मार कर बाहर निकाल देता है।
एक बार अपनी बेटी से मिल तो लीजिए, इसका नाम हमने रजनी रखा है।
नहीं, मैं इसे अपनी बेटी नहीं मानता। यह मेरे घर का वारिस खा गई है।
इसमें इसकी क्या गलती है जी, यह तो मासूम है, इसे इसके पिता के प्यार से दूर मत कीजिए।
अब एक दिन धूनीचंद रजनी को वाहेगुरु सिमरन करते हुए सुनता है तो वो बहुत गुस्सा होता है। एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच। सतनाम श्री Waheguru ji.
तुम्हें पता है जब से तुम पैदा हुई हो तब से इस हवेली में भगवान का नाम लेना सख्त मना है।
सब कुछ इस भगवान ने दिया है पिताजी, तो फिर ऐसा क्यों?
मैंने तुझे दिया है, मैंने तुझे रहने को घर दिया, खाने को खाना, पहनने को कपड़े, और तू उस भगवान को कहती है उसने दिए।
अन्न पानी तो हम उस निरंकार का दिया खाते हैं पिताजी, वो ही पालनहारा है और वो ही सबको पालता है।
ये सुनते ही धूनीचंद अपनी दूसरी छह बेटियों से पूछता है कि तुम किसका दिया खाती हो? तो वो कहती हैं, पिताजी आपका।
एक तरफ मेरी दूसरी बेटियां जो कहती हैं हम तुम्हारा दिया खाते हैं, और दूसरी तरफ ये रजनी है जो कहती है कि मैं रब का दिया खाती हूँ।
मेरा परमात्मा, मेरा रब है पिताजी।
जब से तू पैदा हुई है और मेरे घर का वारिस खा गई है, तब से मैंने तेरे उस रब को हवेली से बाहर निकाल दिया है।
रब ही है पिताजी जो पत्थर में भी कीड़े को मरने नहीं देता, जो सोते हुए पंछियों को टहनी से गिरने नहीं देता, जो सबको खाने को देता है, मेरा परमात्मा।
अपनी जुबान बंद कर रजनी, अगर मैंने तेरे सर से हाथ उठा लिया तो तू दर दर की ठोकरें खाएगी, भीख मांगेगी, याद रखियो ये बात। हाँ।
अब दूनीचंद अपनी बेटी रजनी की शादी के लिए एक कोढ़ी आदमी को बुलाता है। ऐसा मत करो महाराज, इस गुनाह को रब कभी माफ नहीं करेगा।
इसमें पिताजी का कोई दोष नहीं है। हुक्मे अंदर सबको, बाहर हुक्म न कोई। नानक हुक्मे जे बुझे, त हउमै कहे न कोई। माँ, आप दुखी मत हो, मुझे आशीर्वाद दो कि मैं पिताजी की आज्ञा का पालन कर सकूं। मैं रब दी रजा च राजी हाँ।
रब रब रब, अभी तक तुझ में से रब गया नहीं। जब इस भिखारी के साथ भीख मांगेगी तब तुझे पता चलेगा कि इस धरती पर रब नाम की कोई चीज नहीं है।
ये जो हो रहा है बहुत गलत हो रहा है महाराज जी।
अब मैं भी देखना चाहता हूं कि इसका कौन सा रब इसको खाने को देता है।
कोई नहीं सकदा टाल, जिस रब ने दुनिया साजी है, उस ते कादे सवाल।
अब रजनी पूरी शिद्दत के साथ अपने पति की सेवा करती है।
मैंने तुम्हारे पिताजी से कहा था कि मैं तुम्हारे लायक नहीं हूँ, लेकिन वो मुझे जबरदस्ती शादी के मंडप तक ले गए।
अब हम जन्मों के साथी हैं।
तुम चाहो तो तुम मुझे छोड़कर जा सकती हो।
नहीं, अब हम पति पत्नी के बंधन में बंध चुके हैं और मैं यह रिश्ता बहुत ही दिल से निभाऊंगी।
तुम महलों की रानी, मैं कहाँ तुम्हें कोई खुशी दे सकता हूँ।
अब रजनी नगर नगर अपने पति के साथ खाने के लिए भिक्षा मांगती है।
तुम कह रहे थे ना तुम्हें भूख लगी है, चलो इस पास के गांव में खाना मांग आते हैं।
तुम चली जाओ, मुझे यहीं छोड़ दो। मेरी बीमारी को देख वो तुम्हें भी खाना नहीं देंगे।
ठीक है, तुम अपना ध्यान रखना, मैं बस अभी आई।
रजनी अपने पति को एक गांव में सरोवर के पास छोड़कर खाना लाने जाती है। उसका पति देखता है कि एक काला कौवा पानी में डुबकी लगाकर सफेद हो गया है।
हे भगवान, जैसे काला कौवा सफेद हो गया, वैसे ही मुझ पर कृपा करो, मेरी उन गलतियों को माफ करो जिस वजह से आपने मुझे ये सजा के रूप में बीमारी दी है। वाहिगुरु कृपा करो, आप ही बख्शनहारे हो।
अब भगवान पर पूरी श्रद्धा रख। मोहन भी अपना कोढ़ ठीक करने के लिए सरोवर में डुबकी लगा लेता है।
तुम कौन हो? मेरे पति कहाँ हैं और तुमने उनके कपड़े क्यों पहने हैं?
मैं ही तुम्हारा पति हूँ, तुमने मुझे पहचाना नहीं।
नहीं, तुम मेरे पति नहीं हो। तुमने मेरे पति के साथ क्या किया है?
रजनी, देखो इस सरोवर को। मैंने इस सरोवर में भगवान का नाम लेकर डुबकी लगाई तो मैं ठीक होकर बाहर आया।
रजनी इस बात को मानने को तैयार नहीं थी कि यही ठीक इंसान उसका पति है। फिर वो दोनों Guru Ramdas ji के पास जाते हैं। फिर Guru Ramdas ji आशीर्वाद देते हुए कहते हैं कि तुम्हारा विश्वास ही तुम्हारी सबसे बड़ी शक्ति है बेटी। भगवान ने तुम्हारे धैर्य और भक्ति का फल दिया है। यही तुम्हारा पति है। यह सरोवर अब अमर हो गया है। यहाँ आकर लोग अपने रोगों से मुक्त हो पाएंगे। अगर हम भगवान में अटूट विश्वास और धैर्य रखें तो हम हर कठिनाइयों को पार कर सकते हैं। सतनाम श्री Waheguru ji. सतनाम श्री Waheguru ji. सतनाम श्री वाहेगुरु।